नमस्कार, एक बार फिर से उन सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जिन्होंने आज 5 January 2023 को यूट्यूब पर allahabad high court भर्ती के रिगार्डिंग कुछ सर्च किया होगा और वो भी दोस्तों ग्रुप डी की वैकेंसी के रिलेटेड सर्च किया होगा, जिनमें उनके मन में डाउट रहे होंगे कि इस वैकेंसी का रिजल्ट कब तक आएगा और एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी। दोस्तों अगर इस प्रकार से आपके मन में आज डाउट चल रहे थे और आज आपने यूट्यूब पर सर्च किया है तो दोस्तों बिल्कुल जो है आपने एक सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपके मन में चल रहे इन्हीं सभी डाउट्स को एक एक करके पूरी तरह से क्लियर किया जाएगा और आप सभी को सेटिस्फाइड करने का प्रयास भी किया जाएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले रिजल्ट की डेट को लेकर। देखिए दोस्तों जो भी अपडेट निकल के आ रही है उसके अकॉर्डिंग ये बताया जा रहा है कि आपकी इस वैकेंसी का जो रिजल्ट है वो जनवरी के लास्ट या फरवरी के फर्स्ट वीक तक आ सकता है। तो अपन सभी जो है इसी को पॉइंट करके चलेंगे कि जनवरी का जो लास्ट वीक है या फरवरी का जो फर्स्ट वीक है हमारी ग्रुप डी का रिजल्ट जारी करवा सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। दोस्तों देखिए मैं आगे की जानकारी शेयर करूं उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि दोस्तों यदि आप हमारे चैनल के माध्यम से किसी भी वीडियो को देखते हो तो प्लीज़ आप चैनल को SCRIBE करके देखा करो। अब दोस्तों इससे होगा क्या, इससे दोस्तों ये होगा कि जब भी जो है हमारे इस चैनल के माध्यम से आपके इसी टॉपिक से रिलेटेड जितने भी जानकारी अपडेट की जाएगी तो उसका नोटिफिकेशन टाइम तक आप तक पहुंच पाएगा और हर प्रकार के अपडेट को आप जो है ले पाएंगे। चलिए दोस्तों बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। अब देखिए दोस्तों मैं कट ऑफ से रिलेटेड जानकारी शेयर करूं उससे पहले आपसे एक चीज़ जो है डिस्कस कर रहा हूं कि यदि आप यूट्यूब पर यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे कट ऑफ के लिए सर्च करते हैं या कट ऑफ की कोई वीडियो देखते हैं तो ध्यान दीजिए कट ऑफ की जो वीडियो बनती है ना वो मात्र अनुमानों के बेस पर बनती है। अब यदि आपका विश्वास अनुमान में है तो ही वीडियो को रुक कर देखिए, अन्यथा स्टॉप करके जा सकते हैं, कोई जोर जबरदस्ती वाली बात नहीं है। अगर आप अनुमानों में बिलीव नहीं करते हैं तो फिर ये वीडियो आपके काम का नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं कि सर बहुत हाई कट ऑफ बता रहे हो, कुछ बोलेंगे बहुत लो कट ऑफ बता रहे हो, तो वीडियो को जज करने वाले बहुत सारे बच्चे मिलेंगे। इससे अच्छा दोस्तों आप अभी जो है स्टॉप करके जा सकते हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो है सेटिस्फाइड नहीं होते हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चों को पता है ये मात्र का एस्टिमेट है और सभी वीडियो दोस्तों एस्टिमेट के बेस पर ही जो है एक्सप्लेन होती है। तो बात करते हैं दोस्तों पेपर के लेवल को लेकर। तो पेपर का जो लेवल था मॉडरेट लेवल था और हमें ये पता लग रहा है कि जो मेंस एग्जाम के लिए है, मेंस एग्जाम के लिए दोस्तों लगभग लगभग 16 से चौबीस हज़ार बच्चों के बीच में जो है मेंस एग्जाम के लिए बुलाया जा सकता है, यानी इतनी संख्या के लिए जो है बच्चों को क्वालिफाई करेंगे। तो इस चौबीस हज़ार या सोलह हज़ार जो स्ट्रेंथ है उसको देखकर जो है हमने दोस्तों कट ऑफ को एनालिसिस किया है कि इस कट ऑफ पे जो है आपको मेंस एग्जाम में बैठने को मिल सकता है। तो देखिए दोस्तों अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं और अगर आपके स्कोर अड़सठ से सत्तर बने तो आप बिल्कुल सेफ हैं। ओबीसी में दोस्तों यदि आपका स्कोर सिक्सटी सेवन से सिक्सटी नाइन बनेगा तो आप मेंस एग्जाम के लिए क्वालिफाई हो सकते हैं। और ईडब्ल्यूएस में दोस्तों अगर आपका स्कोर जो है सिक्सटी फाइव से सिक्सटी सेवन बने तो हो सकता है। और एससी में दोस्तों यदि आपका स्कोर सिक्सटी थ्री से सिक्सटी फाइव बने तो आप बिल्कुल जो है मेंस एग्जाम में बैठे जा सकते हैं। एसटी में दोस्तों यदि आपका स्कोर सिक्सटी वन से सिक्सटी फोर है तो आप हो जाएंगे। और फीमेल में दोस्तों यदि आपका स्कोर जो है साठ भी बने तो आप मेंस एग्जाम के लिए क्वालिफाई हो जाएंगे। Thank you दोस्तों, और प्लीज़ मेरा सपोर्ट।